नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है HDHMR Board. इस वीडियो में मैं आपको HDHMR Board से जुड़ी हुई सभी तरह की जानकारी दूंगा जो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। जैसे HDHMR Board किस तरह का बोर्ड होता है, इनकी मैन्युफैक्चरिंग में किस मटेरियल का यूज़ किया जाता है, HDHMR Board कितने तरह के आते हैं, HDHMR Board का यूज़ आप किन फर्नीचर्स को बनाने के लिए कर सकते हैं, क्या यह board termite resistance, borer resistance और वाटर रेजिस्टेंस होते हैं, HDHMR Board किन किन थिकनेस और साइजेस में मार्केट में अवेलेबल होते हैं, ये किस प्राइस रेंज में आते हैं। साथ ही मैं आपको अपनी साइट विजिट भी करवाऊंगा जिस जगह हमने HDHMR Board का यूज़ किया है फर्नीचर्स को बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। HDHMR Board की फुल फॉर्म है high density high moisture resistance board. यह ग्रीन कलर का बोर्ड आजकल इंटीरियर और फर्नीचर इंडस्ट्री में काफ़ी पॉपुलैरिटी गेन कर रहा है। इसे ट्रेडिशनल प्लाईवुड का सब्स्टिट्यूट भी माना जा रहा है और अब इसे धीरे-धीरे प्लाईवुड की जगह यूज़ में भी लाया जा रहा है। इस HDHMR Board को हमने रिसेंटली अपनी इंटीरियर साइट पर कुछ फर्नीचर्स में यूज़ किया है। इस बोर्ड का यूज़ करने के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको एक सही सजेशन और रिव्यू इस प्रोडक्ट का दे पाऊँ। Action tesa hdhmr board की मैन्युफैक्चरिंग में hardwood particles, fibre, resin और स्पेशल ग्लू का यूज़ किया जाता है। मैन्युफैक्चरिंग में हार्डवुड के यूज़ से इस प्रोडक्ट की डेंसिटी भी प्लाईवुड की तुलना में अच्छी है। एक सुपीरियर ग्रेड की प्लाई जैसे BWP मतलब बॉइलिंग वाटरप्रूफ 710 ग्रेड प्लाई की डेंसिटी मैक्सिमम 810 केजी पर मीटर क्यूब तक होती है। वहीं HDHMR Board की डेंसिटी 850 केजी पर मीटर क्यूब तक होती है। जिस मटेरियल की डेंसिटी ज़्यादा होगी वह मटेरियल उतना ही ज़्यादा रिजिड, टफ और हैवी होगा। HDHMR Board की डेंसिटी ज़्यादा है इसलिए हम प्लाईवुड के कंपैरिजन में इसे रख सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि action tesa बोर्ड को यूज़ करने से पहले मैंने कुछ रिसर्च कंपनी की वेबसाइट पर की, जहां पर पता चला कि यह बोर्ड हार्डवुड को यूज़ कर बनाए जाते हैं, जिस वजह से इनकी डेंसिटी 850 केजी पर मीटर क्यूब तक होती है। पर इतना काफ़ी नहीं था, थोड़ी और रिसर्च करने पर बहुत सी और जानकारी मिली, जैसे इन्हें बनाने में कुछ स्पेशल ग्लू का भी यूज़ किया जाता है जो इसे एक वाटर रेजिस्टेंस प्रोडक्ट बनाता है। यह बोर्ड सीएनसी कट और राउटर कट डिज़ाइन के लिए सुटेबल है। इन बोर्ड का सरफेस स्मूथ होता है। माइका पेस्ट करने पर फाइनल फिनिश स्मूथ आती है और पेंट करने पर यह बहुत कम पेंट अब्जॉर्ब करता है, जिस वजह से पेंट की कॉस्ट भी बचती है। यह बोरर और टर्माइट प्रूफ भी होते हैं। इन बोर्ड का यूज़ करने से फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग में भी कम समय लगता है। प्लाईवुड की तुलना में यह कॉस्ट इफेक्टिव भी है।
HDHMR board दो तरह के आते हैं, पहला प्लेन HDHMR, दूसरा pre laminated HDHMR. Plain HDHMR board की सतह स्मूथ होती है, इन पर बाद में माइका या फिर पेंट कर फाइनल फिनिश दी जाती है। Pre laminated HDHMR one side laminated finish और बोथ साइड लैमिनेटेड फिनिश दोनों में ही आपको मिल जाते हैं। लैमिनेट फिनिश सिलेक्शन के लिए आपको 100 से भी अधिक रेंज मिल जाती है, जो आप कंपनी की वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। यह कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन निकालने के बाद मैंने लगाया कॉल कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव को, जहां मैंने यह जानने की कोशिश की कि इस HDHMR board को हम कहां-कहां यूज़ कर सकते हैं। कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव का कहना था, जिस भी जगह आप प्लाईवुड का यूज़ कर सकते हो आप उस जगह HDHMR board use कर सकते हो, जैसे modular kitchen cabinets, wardrobe, अलमीरा, study table, computer table, office desk and office storage cabinets, door shutters आदि। थोड़ा रिक्वेस्ट करने पर मुझे HDHMR board की प्राइस लिस्ट भी मिल गई, जिसमें बोर्ड के थिकनेस के हिसाब से रेट भी दिए गए हैं। यह लिस्ट मैं यूट्यूब पोस्ट और इंस्टाग्राम पर शेयर कर रहा हूं, आप वहां से भी यह लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। इस लिस्ट में बोर्ड के थिकनेस, टाइप और स्क्वायर मीटर और स्क्वायर फीट रेट दिया गया है। बोर्ड का साइज आठ बाय चार का होता है, जिसका एरिया हुआ बत्तीस स्क्वायर फीट, इसलिए हम सिर्फ स्क्वायर फीट रेट ही बताएंगे। Three M M thick plain board का रेट है twenty one point twenty seven rupees per square feet. Five point five M M thick plain board का रेट है thirty seven point six eight rupees per square feet. Eight M M thick plain board का रेट है fifty point eighty rupees per square feet. Twelve M M thick plain board का रेट है seventy seven point two three rupees per square feet. Sixteen M M thick plain board का रेट है thirty eight point zero seven rupees per square feet. Sixteen point seven five M M thick plain board का रेट है one hundred two point six three rupees per square feet. Eighteen M M thick plain board का रेट है one hundred fifteen rupees per square feet. Eighteen M M thick plain board का रेट है one hundred fifteen point zero five rupees per square feet. इसका मतलब ये हुआ कि थ्री एम एम का एट बाई फोर का बोर्ड मिलेगा सिक्स एटी रुपीज़ का, फाइव पॉइंट फाइव एम एम का बोर्ड मिलेगा ट्वेल्व हंड्रेड जीरो फाइव रुपीज़ का, एट एम एम का बोर्ड मिलेगा सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, ट्वेल्व एम एम का मिलेगा twenty four hundred seventy three rupees का, सिक्सटीन एम एम का मिलेगा thirty one hundred thirty five rupees का, सिक्सटीन पॉइंट सेवन फाइव एम एम का मिलेगा थर्टी टू हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ का, एटीन एम एम का मिलेगा thirty six hundred eighty one rupees का। सिमिलरली नीचे की टेबल में ओ एस एल यानी कि वन साइडेड लैमिनेटेड और बी एस एल यानी कि बोथ साइड लैमिनेटेड बोर्ड के भी रेट दिए गए हैं, जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं।
इसमें काम की बात यह है कि इस रेट लिस्ट पर आपको वेंडर 10 से 12% तक का डिस्काउंट भी दे देता है, इसलिए मेटल खरीदने से पहले दो सप्लायर से रेट अवश्य ले लें। HDHMR door की बात करें तो डोर के लिए 25, 30 और 32 एम एम के थिकनेस डोर पैनल आपको मार्केट में मिल जाएंगे। ये पैनल्स लेंथ में 78 इंच, 81 इंच, 84 और 96 इंच लेंथ में आते हैं और जिनकी विड्थ 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45 और 48 इंच साइजेस में आते हैं। आप अपने डोर ओपनिंग साइज़ के हिसाब से सही साइज़ का बोर्ड सिलेक्शन करें। यह प्लेन और प्री लैमिनेट दोनों ही मिल जाते हैं। प्री लैमिनेट डोर के एडवांटेज ये हैं कि आपको सिलेक्शन के लिए एक वाइड रेंज दी जाती है। ये रेडी टू यूज़ होते हैं। इनका स्ट्रक्चर ब्लॉक बोर्ड की तुलना में राइट होता है। सरफेस स्मूथ होता है। इसे कट करके किसी भी साइज़ में बनाया जा सकता है। इसे एक्सटीरियर डोर्स में भी यूज़ किया जा सकता है। मॉइस्चर से ख़राब नहीं होते। यह कॉस्ट इफेक्टिव भी है। प्राइस रेंज की बात करें तो यह डोर 200 से 300 रुपये पर स्क्वायर फीट तक होते हैं। मतलब एक सात बाय तीन फुट का डोर आपको चार हज़ार दो सौ रुपये से छः हज़ार तीन सौ रुपये के बीच में मिल जाएगा। ये था इस प्रोडक्ट का एक फुल ओवरव्यू। चलिए आपको अपनी साइट विजिट करवाता हूँ और दिखाता हूँ इस बोर्ड को हमने किस जगह पर यूज़ किया है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, मैंने वन साइड और बोथ साइड लैमिनेटेड बोर्ड का यूज़ इस टीवी पैनल को बनाने के लिए किया है। वन साइडेड लैमिनेटेड बोर्ड पर unfinish side high gloss mica का यूज़ किया है और बोथ साइड लैमिनेटेड बोर्ड को डोर के अंदर यूज़ किया है। सिमिलरली किचन में भी शटर या फिर पल्लों के लिए one side laminated HDHMR board का यूज़ किया है। बाहर के लिए हाई ग्लोस माइका लगाई है। अंदर प्लेन लैमिनेटेड फिनिश ही है। अपर कैबिनेट के अंदर के बॉक्स में बोथ साइड लैमिनेटेड बोर्ड का यूज़ किया है। इससे हमें काफ़ी फ़ायदा ये हुआ कि अंदर की फिनिश के लिए अलग से माइका नहीं खरीदनी पड़ी और प्री लैमिनेटेड बोर्ड के यूज़ से कारपेंटर का काम भी आसानी से जल्दी से ख़त्म हो गया और फिनिश भी काफ़ी अच्छी निकल कर आई है। सिमिलरली हमने wardrobe, side table, study table और ड्रेसिंग टेबल में भी वन साइड और बोथ साइड लैमिनेटेड का यूज़ किया गया है। इस बोर्ड को यूज़ करने के बाद मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस बोर्ड का यूज़ ज़रूर करें, स्पेशली तब जब आपके एरिया में बोरा टर्माइट आदि की प्रॉब्लम हो। मैं इस बोर्ड के यूज़ से टोटली सेटिस्फाइड हूँ, पर आप इस बोर्ड को कुछ जगह पर अवॉइड भी कर सकते हैं, जैसे बेड। बेड के लिए अवॉइड करने का रीज़न यह है कि यह बहुत हैवी है। अगर आपको कहीं पर भी बेड शिफ्ट करना हुआ तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगी। दूसरा कि कुछ केसेस में यह बोर्ड बेंड भी हो जाते हैं क्योंकि लंबे फर्नीचर के सपोर्ट भी कम जगह लगी होती है। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.